पाकिस्तान में बैठे आतंक के सरगना हर वक्त सीमा पार से भारत में किसी न किसी नापाक हरकत की फिराक में रहते हैं। इसी बीच बीते कुछ दिनों पहले ये खबर सामने आई थी कि पाक में बैठे जैश ए मोहम्मद के आका संघ को निशाना बनाने की फिराक में है। इस पर बात करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि nagpur पुलिस पूरी तरह सजग है और जल्द ही इस मामले में आरोपियों को गिरफ्तार किया जाएगा।
nagpur में संघ के रेशिम बाग में मौजूद डॉक्टर हेडगेवार स्मृति मंदिर परिसर के अलावा कुछ अन्य संवेदनशील स्थानों की रैकी जैश ए मोहम्मद से संबंधित एक शख्स के जरिए किए जाने की जानकारी बीते कुछ दिनों पहले सामने आई थी। पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने इस बात की पुष्टि की थी। इस मामले में बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच पुलिस की ओर से की जा रही है। वहीं कोई भी अनुचित घटना से निपटने के लिए nagpur पुलिस पूरी तरह सुसज्ज होने की जानकारी भी उन्होंने दी।
जैसा मैंने पहले बताया था, कुछ क्रेडिबल इन्फॉर्मेशन थी कि कुछ जेईएम के एक, आ, एक, टेररिस्ट कुछ महीने पहले nagpur में आया था और रेकी करने का प्रयत्न किया था। वो संवेदनशील ठिकान, अ, पे बंदोबस्त होने की वजह से वो रेकी उसकी कंप्लीट नहीं हो पाई थी। ये इन्फॉर्मेशन के आधार पे हमने गुना दाखिल किया है यूएपीए एक्ट के अंतर्गत और क्राइम ब्रांच इन्वेस्टिगेट कर रही है। इसमें जो कोई आरोपी हैं उनको ज़रूर अरेस्ट किया जाएगा। कुछ जो आरोपी ऑलरेडी दूसरी स्टेट एजेंसी के कस्टडी में हो-, है उसको हम ट्रांसफ़र योग्य समय पे करेंगे। सभी स्टेट और सेंट्रल एजेंसी जो रेलिवेंट हैं, कंसर्न हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेटेड अप्रोच में पुलिस, nagpur पुलिस तपास कर रही है। सभी जो वाइटल इंस्टॉलेशंस हैं उसके सुरक्षा का पहले भी टाइट थी, अभी और उसकी आढ़ावा लेकर के जो कोई आवश्यक उपाय योजना है वो की गई है और अपवादात्मक परिस्थिति में कोई इस प्रकार का अटैक करने का कोई प्रयत्न करता है उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग पूरी तरीके से सुसज्ज हैं।
इस दरमियान उन्होंने आश्वासन दिया कि इस मामले में जल्द ही आरोपियों को गिरफ्तार किया जाएगा। वहीं उन्होंने बताया कि आरोपियों को किसी भी तरह का कोई भी लोकल सपोर्ट नहीं मिला था। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news, nagpur।